पीटॉट कर रहे हैं का जो टॉपिक हम लोग कर रहे हैं फाइनने स्टेटमेट आलिजस अप्लिकेशन तो धूक्ष फाइनने स्टेटमेट अनलिकरश तरिकेशन ऐसे को फिचर फर्कास करेंग तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं और सकते हैं रशेटेश अनलेसिस कर सकते हैं रेशियो आशेश कर सकते हैं रेशियो और इसले इस अब लिए बटाता है तो फिर्स्ट क्वेश्चन क्या बोर रहा है एक पहले का परफॉरमेंस देखो और उसकी स्ट्राटीजी बताओ पहले उसने क्या स्ट्राटीजी अप्लाई किया जिसके वज़े से यह आपको क्या देखने को मिलता है उसमें क्या चेंज लेके आया वो प्रॉफिटेबल बना या उसकी लीकृटिटी स्ट्रॉंग होई यह सब आपको बतांगे ठीक है तो इन रिवीव और फैनेंशल स्ट् इन दीज रेशियो अगर प्रॉफिटेबिल्टी की बारें बात करें प्रीविएस एर के मुकाबले में इस साल ज्यादा है तो कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया ओके अच्छा कैश अगर लिकृटिटी की बात करें इफ बेंच्मार्क साइडिस्फाइ कर रहा है तो कं कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस के यह बहुत इंपॉर्टेंट है कंपनी के परफॉर्मेंस को जानने के लिए ओके ट्रेंड इन फाइनशल रेशियो दिफ्रेंस बिटून फाइनशल रेशियो और उससे मालम चलता है कि आपकी स्ट्राटेजी उसके मुकाबले में कैस कर्च किया और उसका रेवेन्यू जो है वह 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 फाइव क्रोर का जन्रेट हुआ यू हम अनली स्पेंट ट्वेंटी लाक्स अन्ट मार्केटिंग लेकिन तुम्हारा 10 क्रोर का रेवेन्य जन्रेट हुआ तो डेफिनेटली इससे मालम चलता है कि उसकी स्ट्राटेजी औ किस टाइब का जिसे तुम्हारा ज्यादा अपीलिंग लगे लोगों को या तुम्हारे प्रॉडेट को इतनी जिरुक्त नहीं है यह सब अनलिस्ट को मालम चलेगा उके उसके बेसिस पर हम लोग कंपनी का कंपनी के ओपर कुछ ना कुछ एक कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं तो ना थे ना मतलब हाइंड कंपुटर के साथ मतलब हाइंड कंपुटर को मिलेगा डिफरेंट यह रिसर्च डेवलोप्मेंड में बहुत पैसो लगाएगा करेक्ट प्रिवेस्नी उसका कोई आरेंडी नहीं था इसका फोंस प्रॉम चाइना बस अपना लेबल लगाओ बेस दो इसका ग्रस प्रॉफिट मार्जिन ज्यादा हुआ करता था विकॉस उसके रेवेन्यूस बहुत हाई हुआ करते दिमांड ज्यादा था मार्केट ना अंड उनक अगर मैं इसकी बात करूँ जो high technology वाला जो computer form है उसका gross profit margin भी इसना ज्यादा नहीं रहेगा उसका net profit भी तोड़ा कमी रहेगा क्योंकि उसका बहुत सारा खर्चा major expenses goes to R&D. शिवांग तो हुआ अक्टिव हो ना? Yes, sir. Hello? Yes, sir. Hello? Hello? हाँ, सुन्दे में आ रहा है? Yes, sir. हाँ, so premium products are usually soldered higher gross margin than less differentiated commodity like products. So, हम क्या देख रहे हैं? We might also expect the company with cutting edge features and high quality to spend higher proportion of sales on research and development, which may be quite minimal for a firm purchasing improved components. मतलब जो बाहर से ला रहा है उसके लिए research and development की जरपने है. So, ratio of gross profits to operating profits will be larger for a firm that spends highly on R&D. मतलब उसका gross profit तो ठीक है, उसके कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन operating profit कम हो जाएगा उसका, क्योंकि उसका बहुत बढ़ा एक chunk, यानि उसका revenue का बहुत बढ़ा जो भी मतलब expenditure है, वो R&D में लगाएगा. और gross profit में से अगर operating administration and selling expense निकालने पर we get operating profit. दूसरे firm का ऐसा कुछ नहीं है, दूसरे firm का normal रहेगा, कोई issue ने रहेगा. तो इस सिर्फ high technology firm का R&D में लग रहा है, उसका operating profit कम हो सकता है gross profit के मुकाबल में. तो यह हमको देखने को मिल रहा है strategies, दो company को compare करने में कैसा उसका strategy और कैसा इसका strategy रहा है रहा है तो तुमारा जो sales है at the rate of 5% per year case आपसे बढ़ रहा है, एक छोटा calculation करके देखो, 86,145 into 1.05, तो यह देखने को मिल रहा है कि यह बढ़ गया, हर साल यह sales बढ़ता जा रहा है, यह सिर्फ forecast है, मतलब कुछ ऐसा कुछ, मतलब कुछ है नहीं, परकास देख रहे हैं, COGS, इसका 35% है, सब में देख सकते हैं, operating expenses, 55% है sales का, pre-tax income आ गया, taxes card दिये, net income आ गया, इस बोराइंग वगरा कुछ किये हुए है, working capital भी हमारा business में लगता ही है, everyday, हर दिन के basis में हमारा खर्चा होता रहता है, डेली के activities को smoothly run करने के लिए, हमारे current assets दिये हुए, net income हमारा यह आया है, net income तो यहाँ देखने को मिली रहा है हमारे को, ठीक है, इसके बाद, वर्किंग क्या हुआ, non cash working capital मतलब क्या, cash को छोड़के receivables और inventories minus payables, यह सब का difference, अच्छा, investment भी किया हुआ है, वर्किंग capital में, क्योंकि extra requirement की जरुवत पड़ी होगी, fix assets में भी हमने investment किया है, हमारे turnover का 5% लगाया है, change in cash दिखा रहा है, ठीक है, change in cash कैसे दिखाएगा, जो भी in flow, out flow, उसका difference, एंड फिर ending cash भी बता रहा है, ठीक है, एक बार यह projection देख लो, यह से theory में कुछ देखने का नहीं है, तेर फार्म लोगी क्या है, वही है, चलो, आगे बाद को, अगर तुम किसी कंपनी में अपना पैसा लगाना चाहते हो, उसके बांड्स करीदना चाहते हो, तो उसके बांड्स अगर तुम को खरीदना है तो तुम क्या कर सकते हो, रेटिंग्स चेक कर सकते हो, डेफिनेटली तो वह एक इंवेस्टमेंट ग्रेड ही होना चाहिए, याने रेटिंग एजन्स मूरीज एन एसन पी तुमको रेटिंग्स बता देंगे, तो ट्रेडिशनली क्रेट अनलेस्ट आप स्कोकन और त्री सीज वह त्री सीज पोर सीज और इवन फाइप सी ऑफ क्रेडिट अनलिस तो यह त्री सीज अगर आम देखें, याने उसकी कॉलिटी को लाट्रल याने उसके पीछे एजट का बैक अप और उस कंपनी का करने का यह तीनों के बेसे पर रेटिंग दी जाती है, नाँ, इसके बाद एक और चाप्टर कर ले है, यह तो करते हैं, यह तो 15 मिन में हो जाएगा अब देखो, अच्छा, यह क्या बोर रहता, स्पेसिफिक आइटम्स यूशिंग दा फॉर्म लाइंडर वेट वेरी फ्रम इंडश्री इंडश्री बट टाइप्स आइटम्स कंश्टर इंटो पोर जेनरल क्याड़ेगरी जाने किन किन चीजों को कंसीडर करके तुम कोई चीज की रेटिंग्स दे सकते हो केल एंड डाइवर्सिफिकेशन लाजर कंपनीज और वेराइटी और प्रॉडेक्ट लाइन ग्रेटर जोगराफिक डाइवर्सिफिकेशन और बेटर क्रेडिट रिस्क याने बड़ी कंपनीज जो ह को उसकी रेटिंग्स अच्छी देखने को मिलेगी मार्जिन स्टेबिलिटी याने जिसका प्रॉफिटिबिल्टी स्टेबल है काफी अच्छा रहेगा उसकी रेटिंग्स अच्छी रहेगी लेवरेज याने रेश्यो ऑपरेटिंग अरने अगर उनको कपासिटी है पे करन करने के लिए तो मतलब बहुत सारे केसे में क्या करता है यूज यूवर्ट वागर में करेंगे तो रिस्क कम रहेगा एक विटी में ज्यादा रहेगा ठीक है ना एक कंपनी के एक विटी में पैसा डालना तो प्राफिटेबल है उसका अगर लेवरेज रेशियो जाने उसका थोड़ा एक विटी के मुकाबले में कम होगा तो अच्छा होगा एंड प्रॉटेबल रहे तो अच्छा रहेगा सटेनेबल गूरूथ दिखा रहा तो अच्छा रहेगा प्राइस तो अर्निंग रेशियो उसकी हाई होनी चाहिए याने उसका मार्केट प्राइस वाइश प्राइस यह सब देख यहां कंपनी में पैसा लगा सकते हो यह सब तो हम देखते हैं ना किसी भी कंपनी में पैस लाले से पहले डेटा माइनिंग मतलब मतलब क्या वो सर्वाइब करेगा कि नहीं करेगा यह सब अनलिस्ट को हर एंगल में सोचना है पॉस्टी भी देखना नेगेटी भी देखना डेटा माइनिंग बाइस याने इसका पूरा डेटा हम लोग पुरा खंगाल के लेकिया है सारा रिसर्च करके तो उसमें भी हमको य अब तक नहीं करें शिवांग बहुत इंपॉर्टेंट चाप्टर पक्के क्वेश्चन से एक्जाम में और बहुत सही तरीके से समझाए हुए है ती अपने क्लास को जो टाइम लगता है वो टाइम जादा तर डीप में बताने से लगता है नॉर्मल ऐसे बताके नहीं अपन निकालेंगे तुम्हारा कहा तक डीप ने गया और क्वेश्चन सब्सक्राइब अपनी को दूसरे से कंपेर करना है तो यूएस कंपणी है यूएस से कंपेर करना है और इपर याने इन्डियन कंपनी जो आया फरस फॉलो करती तो सबसे पहले आप अपने स्टैंडर को ट्रैंस्लेट्स कर लो याने कि यह दोनों अलग-अलग standards फॉलो करते हैं दोनों के treatment होंगे ढ़िए दोनों की treatment खूल कोने के वैसे दोनों का यह तो यह तो आग इसके treatment अलग होने के वज़े से डिप्रीशियेशन के ट्रीटमेंट अब जैसे आयए फारस में आपको बता है कि यू डॉंट है लीपो सकते हो क्योंकि वह बोलते हैं लीफों में आप टैक्स मैनिपलेशन कर रहे हो ज्यादा बता रहे हो प्रॉफिट कम कर रहे हो टैक्स बचा रहे हो तो इसलिए जब आपके स्टैंडर्स मैंश ने करेंगे तो कंपरिशन मुश्किल हो जाएगा करेक्ट मैंने वही बताया यह तीन हमने किया था भूल गए है तो रिकावर कर लो तो बिकाउस दी क्लासिफिकेशन आफ फोर्म इंवेस्मेंट सेकृरिटी एफेक्स हाव चेंजेस इन देर वाल्यूस और रिकॉर्ट इस सिग्निफिकेंट इस इनके सिग्निफिकेंटली एफेक्स रिपोर्टर्ड जैसे तुम एक बार कॉंसेट को सोचो वापिस रिकॉल करो डाट क्लासिफिकेशन आफ फोर्म इंवेस्मेंट सेकृटी जाने आप एक सेकृरिटी को किस तरीके से क्लासिफाइब कर रहे हो यह तीन तरीके से हम कर सकते हैं उसके इसाब से यह डिपेंड करेगा कि उनके व बोलने का मतलब यह है हेल्टु मेचॉरिटी सेकृरिटिस कभी भी हम अमोर्टाइजड कास्ट पे दिखाते हैं याने अगर यह प्रीमियम पे इश्यू हुआ है या यह डिसकाउंट पे इश्यू हुआ है तो इसका अगर कोई प्राक्टिकल क्वेश्चन देखना तो पूरा सम बता हुआ है वो चेक कर सकते हैं याने क्वेश्चन का डेटा लेकर बता हुआ है तो तो यह सब ट्रीटमेंट के उपर डिपेंड करता है तो रिकाल डाट अन्रियलाइज गेंज याने जो होल्डिंग गेंज होते हैं जैसे हो हैल्टु मेच्वरिटी या अगर म लाइक इसकी बात करूं तो अवैललेबल फॉर सेल में किस में दिखाते हैं और किसमें पिफेंड में दिखाते हैं करेक्ट अन्रियलाइज गेंज अन लॉस अंहेंड फोर ट्रेडिंग सेकृर्टीरिटीज आर्म इल्टू मैं पीच्वरिटी सेटीटीज इस आर नौट सि के भी हम बेच सकते हैं लेकिन अवेलबल फॉर सेल और हेल्टु मेच्वरिटी का नहीं दिखा सकते हैं तो यह डिफरेंट इफरेंट ट्रीट्मेंट्स होने के वज़े से कंपैर अबिलिटी अलग मतलब करना मुश्किल हो जाता है तो एडिशनली वाइल अन्रियलाइज गे खोते हैं आप या उसके लॉसस और हैंडो फो ट्रेडिंगै छल्ट तेडिंग मतलब अवेलबल फॉर सेल एक तो हेल्टु मेचॉरिती है applaud you इसको हम क्या करते हैं balance sheet में दिखाते हैं लेकिन health to maturity को नहीं दिखाते हैं सब्सक्राइब करना बहुत ही मुश्किल है बस वही बुरह रहा है डोनों भी अलग अलग तरीके से ट्रीट करते हैं चीज़ों के लिए क्या पॉइंट है अब्सक्राइब मतलब यह आपका ट्रेडिंग सेकुरिटीज हुआ तो ट्रेडिंग सेकुरिटीज का जो भी होगा अवैलेबल फॉर सेल यह ने अवैलेबल फॉर सेल या ट्रेडिंग का बैलेंशीट में बताएंगे होल्ट मेंच हेल्ट मेंच रिटी का नहीं बताएंगे मतलब उसको अमोर्टाइज कॉस्ट पर दिखाते हैं तो नाउ यह आघेखो एक डिफरेंश बता रहा आया आया फरस उस गाप ने कंपरिटिव सडय कॉंपरिडिव सेटिई है अगर आपको फ़र्म को अगर करना है तो जो इसमें एक्स्ट्रा आपने आड करके रखा तो इसको आड करके दिखा ना पड़ेगा तो जिससे आपको अगर आपको लाइक क्या बता रहा है यह पूरा डेटा है वाट इस तो ठीक ही कर सकते हैं वाट इस अप्रोप्रेट एजिस्मेंट आप टुदी फर्म को गया थिक है अच्छा नहिए लिख रहा है बाड इस अट टेर्याट आप डू तू ताओज़ेंट थू बिपोर एंट आफ एजिसमेंट फॉपर कंपर अबिल्टी क्या फर्म्ट एपॉट्सरींट इससे की फीफो इन्वेंटरी वालीएशन नेटर से जो लीफो इंवेंटरी अपने कॉस्टिंग में यू सब्सक्राइब यह घाप है आपको फो को के सबस्के से बताना है तो लीफो प्राइब करने के लिए के लिए अपना फॉरमला क्या है वो भूल गया तरुए मैं बाता देता हूं फीफो इन्वेंट्री इस इक्वल टो ना पर गया हूं इस एंपॉइंट सेवेंट इडिग लिफो रिजर्ब टुरेंट अशर्ट इंक्रेशिक करेंट इंच्ट मैं बताता है कि मेरे क्या देश में हमको बस दिफ्रेंट्स दिखान के देखना पड़ेगा एक सब्सक्राइब इसको आपको अगर कंपनी फीफो इन्वेंट्री माइनस देखो फीफो इन्वेंट्री माइनस लिफो इन्वेंट्री तो मतलब फीफो इन्वेंट्री उन्वेंट्री मिल जाता करें इन दोनों का डिफ्रेंट्स ही तो यह उता है कि दोनों के बीच में जो डिफरेंस क्रियेंट हो रहा है कन्तलों मतला सीमृक्त हीशे माने ऐफ के लिफ्धा से लिफ्धी केना अगर मुझे सब्सक्राइब क्रीजेश क्रीच तो क्या करना होगा लिफ्धा अपर सब्सक्राइब आई so टो खुरिडिव में ट्रीच प्लीपॉंअ टॉची मुझे फीफ हैं में धूने गार दीकमेंट तैसा और nggak आखना प्रेटिमेंट तो को सी ओजी असमें यह लीफो रिजर्व को हटाना पड़ेगा तो सी यह जी अस ऑफ फीपो फीपो माइनस चेंजर इन लीफो रिजर्व तुइंद पिडिए अगर कुछ है तो कि यह अब रिवीजन करते समय हर तिन यह सब टॉपिक्स एक दो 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 टॉपिक्स दूँगा तो यह पूरा डीप में जाना पड़ेगा तो यह आपका हो गया की फीपो इंवेंट्री और लीफ इंवेंटरी का जो डिफ्रेंब्स है वो को रिजर्व है अगर आपको अगर आपकी फार Senior प्री से लीफो इन संप्री। सब्सक्राइब करने के लिए और दूसरा अगर फीफो में चाहिए तो फीफो में से जो भी मतलब लीफो रिजर्व के जो चेंजर वो निकालना पड़ेगा तो अब यह अप्रोप्रेट एजस्मेंट हम करेंगे तो अभी हां अभी हम लीफो रिजर्व का मतलब क्या है लीफो स्दिकोर्टर श्री प्लस अबवन रचेंगा फानसे के लिफो तो यह हमारा टेन पॉइंट सेवन बाइफाइट टूपॉइंट वान फॉर और वही चेंज़ बताना याने वह फाइव और सेवन के बीच का ओपनिंग एंड क्लोजिंग रिजाब के बीच का जो डिफरेंस है तो आपको सियो जीएज में अध्यस करना और यह जो डिफ्रीशेशन में और एस्टीमेट्स है इनके भी चेंज़ेस जो होते हैं उनको भी आपको सही तरीके से बताना है मतलब क्या है अब देखो अपना जो इसमें स्ट्रेट लाइन मेतड और डिमिनिशिंग बालेंस मेतड दोनों भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन अगर आप योएस गैप में देखो तो डबल डिकलाइनिंग मेथ्ट आएगा क्या है ग्या अग्विश्य ANY यह अगर आम दिखाएंगे तो हमारा क्या होजाएगा और यह दिखाएंगे तो हमारा प्रॉफिट भी जाद़ीखना और प्रॉफिट भी जाधा अध्या तो अलड़ी मैं आपको जब रिपोर्टिंग का चैप्टर पढ़ाता तो आपको बता है कि स्ट्रेट लाइन से डिमनीशिंग को चेंज करेंगे तो रेट्रॉस्पेटिव एफट्ट देना है को मैं बता चुका हो लोगी करेक्ट और इसमें भी देखो फर्म जो है एग्रेसिव और कंजर्वेटिव अप्रोस दोनों लेके चलती है इसले चैप्टर में एक कॉंसर्वेटिव बता दिया तो उसका बीटोला कॉंसर्वेटिव खतम हो जाएगा यह पारेग्राफ में दिया हुआ है चैप्र में यहाँ देखो अगर मैं बोलू एग्रेसिव और कंजर्वेटिव अकाउंटिंग का बीच का डिफरेंस क्या है चैपिटलाइजिंग करेंट पीरेड कॉस्ट एक्सपेंसिंग याने अगर आप क्या प्लेस करने का मतलब क्या किसमें बता रहे हो करने से प्रॉफिट कम हो जाता है कालाइज लेकिन ओवड़न किए का होगा फ्यूचर में क्या और एक्सेpper कब्हूंँ कुई अभी पुरो दिखा दियाना सो यह साल का प्रॉफिट कम होगा अभी जैसे फर एक्जामपल तुमने केसेट को डस लाग के असेट को बैलेंशिक में लिख दिया अब इसका डिप्रेसिशन हर साल बता होगे ना दो दो लाग करके तो हर सल का प्रॉफिट दो दो लाग से कम होगा एकसामपल बता रहा हूँ वह अगर पूरा एक सत्थ पीडल में तो वो साल का प्रॉफिट पुरा आपका बहुत ही कम हो जाएगा टैक्स कम हो जाएगे मैं यह नहीं बोर रहा हूं कि आप एसेट को पी अडल में डालो कुछ-कुछ एक्सपेंसर क्याप्लाइज में करके वो लोग एक्सपेंस कर देते हैं ओके इसेट को नहीं बोर रहा हूं खुछ एक्सपेंस की बास कर रहा हूं लांगर एस्टिमेट्स आफ लाइफ डिप्रीशेबल एसेट्स याने अगर आप लंबा एस्टिमेट्स लगाते हो एक्रेसिव एकाउंटिंग याने प्रॉफिट ज्यादा बताना चाहरे हो और अपने इसको इट्राइट करना चाहरे हूं चोटे एस्टिमेट्स दिखाते हैं तो ज्यादा होता है प्रॉफिट कम आता है और ये बता रहे हो अगे जाकर और यह लोवर बता शुनिति ऐसे अबढ़ार आधने बहुत कम जाएगा तो इसमेसे अब उसे-प्रॉफिट पिक्ष इंप रहें वागा इसमें अबिसे प्रॉफिट ने है कशप कर रहे होिए आफ कर रहे हैं commitment कम आप estimates कम करके दिखाते हो ज्यादा करके दिखाते हो ठीक ना अगर ज्यादा बड़ा एस्टिमेट दिखा है तो expense ज्यादा बड़ा दिखेगा कम दिखेगा है आप पर and smaller valuation allowances for deferred taxes यहाँ पर भी इस point को छोड़ दो क्योंकि यह अभी हम लोग जब next chapter हमारा वही सब्सक्राइब करेंगे जब बता लोगा अभी कुछ समझ में नहीं आएगा इसके यह दोनों यह यह और वो हो गया तो बस लास्ट चाप्टर यह वह पर यह सब कुछ भी नहीं है मेरे बुक में यह पिछला चाप्टर ने बहुत पहले के चाप्टर को लाके हाँ मैं अग्रेसिव क्योंकि अपने को इसमें टॉपिक है अग्रेसिव एक बार दिखा दिया वह नहीं करेंगे कवर हो जाएगा हूँ अब हमारे लास्ट टॉपिक आफ बैलेंशीट फाइनसिंग आफ बैलेंशीट फाइनसिंग मतलब क्या ऑपरेटिंग लीज जो है आपको उसको बैलेंशीट में दिखाने की जरत नहीं होती है तिर्फ उसको आप पी एंडल में दिखाते हैं तो यह पॉइंट्स पढ़ते हैं कि लीजिंग के बारे में हमने चाप्टर कुछ किया नहीं आभी तक ठीक है तो चोटा डिसकेशन करते हैं बस उसके बाद खतम यह चाप्टर तो पहले मैं बता दूं लीज दो टाइप के आपको बता यह और यह जो होता है सेल पर्चेस एग्रिमेंट जैसा होता है और करना पड़ेगा अब देखें डेट रेशो याने जो भी आप एक डेट रेशो फाइंड करते हो डेट टू इक्विटी या जो भी टाइप का शुड इंक्लूड लाइबिल्टी बोथ क्यापिटल और फाइनांस लीज और ऑपरेटिंग लीजर याने एक डेट रेशो है आ अगर आपको जो भी फ्यूचर में लीस पेमेंट देना है उसक्या आज की डेट निकालते हैं वह भी एक डिसकॉंट फैक्टर से वह जो अगर आप कहीं से फाइनांस पर पैसा लेकिया के वह ऐसे खर दे तो डिसकॉंट फैक्टर लगा के अलगा के आपको एक लाइबिल्टी होती है तो वह आपको पे करना होता है लेकिन उसका प्रेजेंट वाली अगरा निकालते नहीं जरत नहीं है अगर आपको प्रेजेंट वाल्यू चाहिए आपके ऑपरेटिंग लिस लाइबिल्टी का अनलिस क्या कर सकता है रेशियो और प्रेजेंट वाल्यू अफ यू सम आफ दीज फ्यूचर पेमेंट्स मतलब आपका टोटल ऑपरेडिंग लिस पेमेंट क्या होगा आप उसका एक रेशियो निकालते ओकिसके साथ प्रेजेंट वाल्यू प्रेजेंट्स मिलेगा नहीं तो आप दूसरा भी काम कर सकते हो यह आप लोगों को नहीं है वैसा ज्यादा तर यह आपको लीजिंग लीजिंग नहीं है आपके सिलबस में आटा दिया ना आप लोग को सिलबस में नहीं है तो लीजिंग नहीं है तो यह भी नहीं रहेगा आई तिंग वह लेवल टू में डाल दिया आगे बारू यह यह बता हूं बता हो तो बता सकता हूं नहीं नहीं है फिर नहीं है तो क्यों करें अब गुडविल का भी देखो क्या है तू कंपरीज विद आइडेंटिकल एसेट्स बट वेर वन एस ग्रोन थू अट्पॉजिशन आप सम बिजनेस उनिट्स वाइन सब्सक्राइब करते हैं तो उसका जो भी आप पेमेंट करते हो 120 किया उसका वाल्यू हंडड़ है तो 20 एक्स्टा को गुडविल बता सकते हो यह सब्सक्राइब करके बड़ा है और दूसरा इंटरली बड़ा है पुद के रिसेर्च एंड डेवलोप्मेंट के ओपर ठीके ना विल्चोर डिफेंट बैलेंशीट वाल्यूस पर सेम एसेट्स पर कंपनी दर ग्रों त्रों एक्पॉजिशन पांजिशन पांजिब एक्वा आक्वाइर कर रहे हो तो उसके सारे के सारे यापका कोस्त है और प्र आप इंटाइंडिटिफाइबल मतलब जो बेचकर आप पैसा आज की आज़ कमा सकते हो गुद्विल नहीं हो सकता वो गुद्विल को बेचने सकते बिजनस के साथ ही जाता है सपरेबल नहीं है बिजनस इसको बताना पड़ेगा अच्छा गुद्विल जो भी एक्टस होगा वो बता दोगे डैसे टुए इंपरेबिल ने लिए तुए तुए अच्छाओ ब्सक्राइबिल ने बता दिया उसका अध्याइबिल ने गुद्विल एक अट्रविल्टीज इसका हुआ वह बोला आपको की मेरा एक लाग पेमेंट होगा मनें बता दिया और उसका इंपरेमेंट जो भी है वह इंक इसको नहीं लेना है इसको नहीं होगी अगर जब गुडविल नाम की चीज को आप ले ही नहीं नहीं रहे हो तो इससे रिट इंपेरिमेंट भी कैसे ले सकते हो नहीं लेना है ना अ हाँ अ हाँ न काल सकता है राधर इन फो अदिशसटे बूक रेशियो भी वाल्यो ध sexual मतलब निकाल वाल गोल्य मतलना है राधर इन प्रिस वाल्यू अ Frank अगर आपको प्रई 바४ भल्यो प्रे us स्टैशल रिश तो उसको जब गूद्व को अटाएगा तो आपकी बूक वाली तो आपकी वाली तो आपकी आजयेगी तो रेशो बढ़ जाएगा तो रेशो बढ़ जाएगा जाएगा आपको पता है कि IFRS फर्म उपर अपवर्ड रिवालिशन बता सकते हैं उनको ये बताने का सिस्टम है यूएस ग्याप में नहीं होता इसा यूएस ग्याप में अपवर्ड नहीं है सिर्फ डाउनवर्ड है आप इंपेर्मेंट लाउस बता सकते हो तो यह रिवालुएशन करके अगर आप अगर आप आयाफ फारस में बता रहे हो तो वह एक्विटी में चले जाता जो आपने रिवालुएशन करा था और उससे आपकी वाल्यू हाई हुई थी अब वो नीचे नहीं हो रही है याने रिवर्ड नहीं हो रही है ठीक है ना कई बार भाई उपर भी जा सकता है नीचे भी आ सकता है करेक्ट और रहूं पहले मैंने रिवाल्यू किया तो जादा हुआ फिर अभी कम हो गया तो यह सिस्टम जो है ना यह जो भी बता रहा है आपको रिवालुएशन डाट डूनाट रिवर्ड रिवर्सल नहीं होता है देखो शिवांग अगर आप फॉलो कर रहे हो यूएज गैप फॉलो कर रहे हो आयज फारस में अपवर्ड भी जाएगा और डाउनवर्ड भी दोनों का भी ट्रिटमेंट है और एक बार अपवर्ड जाके फिर डाउनवर्ड हुआ इसको बोलता है रिवर्सल अप अपवर सिर्फ डाउनवर्ड बताना है तो अगर आप यूएज गैप में दिखाना चाह रहे हो आया फारस ते तो वह यह बोल रहा है कि उपर लेके जाके नीचे ने लेके जा सकते सिर्फ नीचे ही दिखा दो बोल रहा है बस उतना ही है अच्छा तो ऊपर नहीं जाना बता रहे ह क्योंकि वह बता देगा मार्केट में इतना मिल रहा है बोलता है कि नीचे हां उसके वालू कम और यह तो क्योंकि होता है यह खाली इंटांजिबल आसेट के लिए है नहीं दोनों के लिए भी डाउन रिवर्कल नहीं चलता है यूएज गैप में तू लेकिन अगर उपर जाता है लाइंड का वैलिवा किसी का तो मैं क्या बोल रहा हूं दोनों भी डिफ्रेंट स्कूल आप ना यूएज गैप में नीचे जाने का बताया जाएगा आयए फरस में ऊपर भी और नीचे भी मतलब एक केस में ऊपर जा सकता है एक केस में नीचे सकता है तो इसको रिवर्सल बोलते है यह आयए फरस में रिकॉर्ड करने का सिस्टम है तुमको चेहते मेरे पास शेसाज वीडियो से मैं भी जाता हूं पुरे जर्नल इंट्रिस को सब्सक्राइब तुमको इसकी नौलेज आ जाएगी ओके अच्छा यह तो से भी पॉइंट है मतलब प्राइस टू इंट्र टैंजिबल बॉक वाल्यू अगर गुडविल को हटा दिये बोलतो वह रेशो बढ़ जाता दिनामें अच्छा अनलिस्ट शुड आलसो नोट आट पर्म्स प्री और पोस्ट अक्विशन क्या अध़ैशन स्टे में लाए डूस्ट में लाग कम्पाराबिटी वन अभंपूिसट शूंमें अच्छा एक्विशिशन को में उता है और लुग मेटा लूस करता है एक इसलीछ एक मरजर तो इसलिए दिफरेंट दिफरेंट तरीके से देखा जाता है तो दाने पूसिशन में इस्टिमेट इस फिर वैले एस्टिमेट सब्सक्राइब इस इस फिरेंट पॉस्ट एक्विजिशन यह अक्वायर करने से पहले के स्टेटमेंट करने के बाद का जो फाइनचल स्टेटमेंट है इसमें कंपेरिशन करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा ठीक है यह हां मतलब अलग अलग तरीके से फिर वैली बताएंगे वो इस्तरिकल कॉस्ट देखो यह फर्म जैसे कंपनी को खरदा इसका हिस्तोरिकल कोस्ट जो होगा वो इसको पता है कंपनी को लेकिन आपको जब यह बेचेगा तो थोड़ी ना हिस्तोरिकल कॉस्ट पे बेचेगा वह तो बोलेगा मार्केट वैली वाली आमरेको इसने तीन लाक रुपए में एबिट्स में एक बहुत बड़ा एक मतलब कॉंप्लेक्स बनाया था कब 30 अब यह एक कंपनी इसको खर देगा तो आबिट्स का कॉंप्लेक्स का तीन लाक पर बेचेगा यह तो तीन करण बोलेगा चाहिए वह वह बिल्डिंग कितनी खराब क्यों और लाइंड वैलिव है करेक्ट और रहा है यह सब्सक्राइब यह कंपाइन करते हैं और बैलेंश इनाइड अर्निंग्स पर्चेस फॉम इस नो री स्टेट्मेंट आफ प्रार रिजल्स पहले के रिजल्स को कुछ भी री स्टेट्मेंट में करेंगे इसको अक्वायर करने के बाद आप नए तरीके से अर्निंग्स बताएंगे अब यह तोनों की कंपाइन अर्निंग्स मतलब यह इसकी कंपनी हो गई जो भी है मतलब यह मैं कंसलिडेशन की बात कर रहा हूं अब फिर यह क्या बोलते हैं यह एकनामिक्स का मैं क्या उसके सब्सक्राइब करके वीडियो देता हूं तुमारे को अब यह पूरे देता हूं अब यह चैप्टर करना है अच्छा फिर कल से पर कल करेक्ट एट ओ क्लॉप ठीक है ना यह सुआ अधाली चैप्र फिनिश कर दूगा इससे पहले वाला फिर इंकम टैक्स करेंगे नेग्स क्लास में कि का अग्यों कि घुमागे नेंड्स कि ब्यांगे घुमारे ने ऱुमारे ने ये ऐाओे ये तिनिश करना है